वैसे तो मैंने डिवीजन के हर टाइप के क्वेश्चन बता रखे हैं, पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है और कोई ईमानदारी से अगर उस प्लेलिस्ट के हर एक क्वेश्चन को देख लेता है तो विश्वास मानिए डिवीजन का कोई भी क्वेश्चन ऐसा बचेगा ही नहीं मैथ के अंदर, चाहे जितना ही बड़ा क्यों ना हो और जैसा टाइप का ही क्यों ना हो, आप हंड्रेड परसेंट गारंटी उसको कर पाएंगे। फिर भी देखिए एक स्टूडेंट का डाउट आया, इसको मैं क्लियर कर देता हूँ। डिवीजन के लिए हमने आपको क्या सिखाया कि इतना बड़ा पहाड़ा तो आपको आता नहीं है, तो यहाँ पर कितने अंक हैं, तीन, यहाँ भी कितने अंक पकड़ेंगे, तीन। जैसा प्रोसेस है बस वही करना है, कुछ नया हर बार नहीं है। अब देखिए यहाँ पर दो अंक यहाँ है, दो अंक यहाँ के छुपा लेंगे और दो अंक यहाँ के छुपा लेंगे। पांच का पहाड़ा पढ़िए कि नौ से ज्यादा ना जाए। आप कहेंगे सर एक बार जाएगा, पांच एक कम पांच, दो बार में तो दस हो जाता है। एक बार ले जाएंगे, कितनी बार, एक बार, तो एक यहाँ लिखेंगे और पांच सौ चार एक कम कितना हो जाएगा, पांच सौ चार हो जाएगा। अब देखो घटा लेते हैं, तो जैसे ही हम घटाएंगे तो दो में से चार तो घटेगा नहीं, हासिल लेंगे इससे, तो यहाँ कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा, और बारह में चार घटेगा तो कितना आएगा बताइए, आठ बचेगा। अब यहाँ कितना बचा, सात बचा, और सात में जीरो जाएगा, सात ही बचेगा। नौ में से पांच जाएगा, कितना बचेगा, चार बचेगा। अब देखो यहाँ पर भाग तो जाएगा नहीं, आगे कोई संख्या नहीं है, तो हम यहाँ क्या करेंगे, एक दशमलव लगा लेंगे और दशमलव इजाजत देता है एक जीरो बढ़ाने की, एक जीरो हमने लगा लिया। अब देखिए यहाँ पर दो अंक यहाँ के छुपाएंगे तो दो अंक यहाँ के छुपाएंगे। पांच का पहाड़ा पढ़िए कि सैंतालीस से ज्यादा ना जाए। आप कहेंगे सर नौ बार जाएगा, फाइव नाइन या फोर्टी फाइव, पाँच नौ पैंतालीस होता है, क्योंकि दस बार में तो पचास हो जाता है और दस बार ले भी नहीं जाते, तो कितनी बार जाएगा, नौ बार, तो हम लिखेंगे नौ को यहाँ पर। इसके बाद देखिए इस नौ का इसमें हम गुणा करेंगे, क्योंकि पाँच सौ चार का हम पहाड़ा पढ़ रहे हैं, हमने पांच की केवल तो हेल्प ली है, तो पाँच सौ चार नवैया कितना होगा, तो मतलब नौ का हम इसमें गुणा करेंगे, तो नौ चौको कितना होगा, छत्तीस, तो देखिए ये हो गया छत्तीस, और नौ पन्ना कितना हो गया, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, ये हो गया पैंतालीस। घटा लेंगे तो देखिए दस में से छः जाएगा, कितना बचेगा, चार बचेगा। यहाँ सात बचा, सात में तीन जाएगा, कितना बचेगा, चार बचेगा, और यहाँ सात में पांच जाएगा, कितना बचेगा, दो बचेगा। दशमलव लगा है, दशमलव आपको एक जीरो बढ़ाने की अनुमति देता है, हमने एक जीरो बढ़ा लिया। फिर वही काम किया कि दो अंक यहाँ के छुपाएं, दो अंक यहाँ के छुपाएं। पांच का पहाड़ा पढ़िए कि चौबीस से ज्यादा ना जाए, कितनी बार जाएगा, चार बार जाएगा, पांच चौको बीस, पांच पच्चीस कितना हो जाता है, पच्चीस, ज्यादा हो जाता है ना, चार बार ले जाएंगे। चार बार में देखिए चार से गुणा कर लेंगे, चार चौको कितना हुआ, सोलह, और चार पंचे कितना हुआ, बीस। घटाएंगे तो देखिए क्या आएगा, घटाएंगे तो दस में छः जाएगा, चार बचेगा। यहाँ तीन बचा, तीन में एक जाएगा, दो बचेगा, और फिर यहाँ पर चार में जीरो जाएगा, चार बचेगा। फिर दशमलव लगा है, दशमलव लगा है, आपको एक जीरो बढ़ाने की अनुमति देता है, एक जीरो आप बढ़ा सकते हैं। फिर वही दो अंक यहाँ के छुपाएंगे, दो अंक यहाँ के छुपाएंगे। पांच का पहाड़ा पढ़िए कि बयालीस से ज्यादा ना जाए, कितनी बार जाएगा बताइए, आठ बार जाएगा ना, तो आठ हम यहाँ लिखेंगे। अब आठ का गुणा इसमें करेंगे, देखिए आठ चौको कितना हुआ, बत्तीस, तो हमने लिख लिया बत्तीस।
आठ पंजे कितना हुआ, चालीस हो गया, तो यहाँ लिख लिया चालीस। अब हम घटा लेंगे, घटाएंगे तो देखिए दस में दो गए आठ बचेगा, फिर तीन में तीन जाएगा जीरो बचेगा और ये दो बचेगा। अब फिर देखिए यहाँ पर दशमलव लगा है, एक जीरो बढ़ाने की अनुमति देता है, हम ये एक जीरो बढ़ा लेते हैं। फिर वही काम, दो अंक यहाँ के छुपाएंगे और दो अंक यहाँ के छुपाएंगे। पाँच का पाड़ा पढ़िए कि बीस से ज़्यादा ना जाए। आप कहेंगे सर चार बार चला जाएगा, तो देखिए चार यहाँ लिख लेंगे और चार चौको कितना हो गया सोलह और चार पंचे बीस। तो ये कहाँ तक लेते चले जाएंगे, देखिए अभी भी ये घटाएंगे तो कुछ बच जाएगा, दस में छः गया चार, सात में एक गया छः बचेगा, और फिर दशमलव लगाए फिर जीरो बढ़ाएंगे तो ये चलता चला जाएगा, ये रुकेगा नहीं। तो फिर क्या करें, देखिए अब बात आती है कि हमको कितने स्थानों तक मान को निकालना चाहिए। हमेशा दशमलव के तीन स्थानों तक मान को निकाला जाता है। कितने स्थानों तक? तीन स्थानों तक। वैसे तो दो अंक तक मान निकाल करके हम आंसर ला सकते हैं, लेकिन सही माना जाता है दशमलव के तीन स्थानों तक मान निकालना। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा one point nine four eight. उम्मीद करता हूं कि आज की बेसिक जानकारी आप सभी को समझ में आई होगी और जिसका ये डाउट था वो भी क्लियर हो गया होगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए कॉन्सेप्ट को लेकर के। Okay, thanks for watching guys.